वेल्गम टू पजबी लिए। आज कम बनाईंगे मलाई और प्याज की सब्जी। मलाई और प्याज के सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिस्ट बनती हैं और अगर घर में जब भी कोई सब्जी नाहों खाने के लिए जेट पट्चे बनके त्याल हो जाती है और आप इसको रोटी के साथ परांटे के साथ नाल के साथ किसी के साथ भी खा सकते हैं खाने में इसको सबी के साथ जह बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और मैंने आठ प्याज लिये हैं और सबी प्याज मैंने एक प्याज को चार ह decentralized में काट लिया है यह देखिए एक प्याज मैंने आपको दिखाने के लिए रखा है दो हिस्व में काटके इसको हम बीच में से ऐसे अलग कर देंगे यह भी हम इसी तरीके से काटेंगे आप सब भी प्याज इसी तरीके से काट सकते हैं और इसके इलावा हमने लिया है एक चम्मच धनिया पॉडर, एक चम्मच गरम मसाला पॉडर, एक चम्मच लाल मिर्च पॉडर, एक चम्मच नमक, नमक आप स्वाद के अलसा डासकते हैं, एक चम्मच हल्दी पॉडर, दो बड़े चम्मच ओईल, एक कप फ्रेश मिलाई, एक कप पानी इसके इलावा हमने थापत मुसाले लिये हैं एक स्टिक दालचिनी, चार हरी एलाइचे, एक चम्मच जीरा, चार लाल मिर्च आईए इसे बनाना शुरू करते हैं पैर हमारा गरम हो चुका है इसमें हम दो बड़े चम्मच वाइल डालेंगे वाइल गरम हो गया है, एक दालचिनी की स्टिक, चार हरी एलाइची, एक चम्मच जीरा पॉडर, चार रेट ची, इसको थोड़ा से स्प्राई करेंगे अब हम इसमें प्याल डाल देंगे अच्छे पीशे से लाएंगे प्याल को इसको उन्टीन-चार मिनट के लिए ऐसे भी फूप करेंगे जब सक इसका सूड़ा सब्लच हो है, चेंज भी होज़ता जब तक इसका ब्राउन नहीं होता है तब तक हम इसको कूप करेंगे और दो-तीन मिनट के लिए हम इसको दख करके रख देंगे तीन मिनट हो चुके हैं आईए चैक सकते हैं आज हमारी कूप कूप हो चुके हैं अब हम इसमें नमक दालेंगे एक चम्मच में नमक लिया था हमने नमक लिया नमक दाल देंगे लाल मिर्च पॉडर दाल देंगे एक चम्मच धनिया पॉडर एक चम्मच गरम मसला पॉडर एक टीश्पून हवरी पॉडर आज हमारी मिक्स हो गया है अब हम इसमें मलाई एड़ करेंगे अच्छे पॉडर लालेंगे मलाई की सबजी वाक की खाने में बहुत ही ज्यादा क्रीमी और बहुत ही ज्यादा स्वादिस्ट होती है आप एक बर इसको पनाके जुरूर देखिए थोड़ा सा हम पानी अड़ करेंगे पानी आपने ज्यादा नहीं डाला आदा कप पानी डालेंगे बस इसको हम तीन मिनट के दोड़ा यू तीन मिनट के लिए हम फूप होने के लिए रख देंगे तीन मिनट बाद फिर चेक करते हैं झ्सक्रा मिन्ट